हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का अपने प्रिय चैनल पर। दोस्तों, आपको बता दें जो अभी की सबसे बड़ी खबर आ रही है, जहां pakistan के परमाणु बम को लेकर वहां के वैज्ञानिक ने किया चौंकाने वाला खुलासा। जी हां, बताएंगे दोस्तों क्या है सबसे बड़ा खुलासा चौंकाने वाला, और साथ ही साथ आपको बताएंगे जहां गृह मंत्री amit shah जी को मिली है धमकी। जी हां, खालिस्तानी नेता अमृतपाल ने इंदिरा जैसा हाल करने जैसा धमकी दिया है। जी हां दोस्तों, सबसे पहले आपको बताएंगे पूरी खबर क्या है और साथ ही साथ बताएंगे जहां अमेरिकी राष्ट्रपति Joe Biden ने अचानक यूक्रेन पहुंचकर रशिया को दे दिया है भड़काने वाला बयान। बताएंगे क्या कहा है दोस्तों इन्होंने, तो हर तरह की जानकारी आपको भी बताने वाले हैं, तो आराम से बने रहेगा वीडियो के अंत तक। और अभी खबरों में आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह अपने भारतीय सेनाओं का जमकर समर्थन करते और मानते हैं कि मेरा भारत महान है और भारत जैसा कोई नहीं, तो इस वीडियो का भी कर दीजिए लाइक, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन दबाइए, साथ ही comment बॉक्स में लिख दीजिएगा जय हिंद। जी हाँ, तो चलते हैं पहली और सबसे बड़ी खबर की तरफ, जहां pakistan के परमाणु बम को लेकर वहां के वैज्ञानिक ने किया है चौंकाने वाला खुलासा। चीन से है इसका संबंध। बता दें pakistan के परमाणु वैज्ञानिक और प्रोफेसर परवेज हुदा बोये ने pakistan के परमाणु कार्यक्रम को लेकर कई चौंकाने वाले खुलासे किए हैं। उन्होंने कहा है कि pakistan ने जो परमाणु बम बनाया था उसका डिजाइन China से आया था। जी हाँ, उन्होंने कहा कि इस बात का खुलासा तब हुआ जब अमेरिका ने pakistan के एक जहाज को पकड़ा जिसमें बम का डिजाइन मौजूद था। pakistan के पत्रकार एहसान बिलाल बाजवा को दिए गए इंटरव्यू में पाकिस्तानी वैज्ञानिक हुदा बोए ने बताया कि ये वही डिजाइन था जिसे चीन ने उन्नीस सौ बासठ में टेस्ट किया था। मैं ये बात दावे से इसलिए कह सकता हूं क्योंकि दो हज़ार तीन में एक समुद्री जहाज पकड़ा गया था, उसमें सेंट्रीफ्यूज के पार्ट्स थे। डॉक्टर अब्दुल कादिर खान, जो कि दोस्तों pakistan परमाणु कार्यक्रम के जनक हैं, उन्होंने इसे मलेशिया से लीबिया भिजवाने की कोशिश की थी। वो जहाज अमेरिका ने पकड़ लिया। जहाज से परमाणु बम के डिजाइन भी निकले। उन्होंने आगे बताया कि ये बातें मैंने बताई नहीं है, ये बातें आपको अमेरिका से भी पता लग जाएगी, क्योंकि जब वो डिजाइन जहाज से बरामद हुआ तो उसमें चीनी भाषा में लिखा हुआ था। बम का पुर्जा पुर्जा उस ब्लूप्रिंट में दिखाया गया। बीबीसी कार्गो उस जहाज का नाम था। जी हाँ दोस्तों, परवेज हुदा बोयो ने कहा है कि ये बात उन्हें उन्नीस सौ पचानवे में ही पता चल गई कि चीन pakistan को परमाणु बम का डिजाइन दे रहा है। उन्होंने कहा कि एटॉमिक एनर्जी कमीशन के उस वक्त के चेयरमैन मुनीर अहमद खान अक्सर मुझे घर बुलाया करते थे। जी हाँ दोस्तों, यानी कि pakistan को लेकर ये अब तक का पूरे विश्व में सबसे बड़ा खुलासा हुआ है दोस्तों, और दोनों के बीच यानी China और pakistan के बीच इस परमाणु बम का बहुत बड़ा खुलासा हुआ है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि भारत से मुकाबला करने के लिए pakistan ने बनाया था परमाणु बम। दरअसल pakistan ने अपना परमाणु कार्यक्रम भारत को टक्कर देने के लिए शुरू किया था। साल उन्नीस सौ साठ में अयूब खान की सरकार ने जुल्फिकार अली भुट्टो को अपना खनिज और प्राकृतिक संसाधन मंत्री बनाया। भुट्टो भारत के परमाणु कार्यक्रम से बेहद चिंतित थे। साल 1965 में उन्होंने कहा था कि अगर भारत बम बनाता है तो हम घास या पत्ते खा लेंगे, लेकिन यहाँ तक कि भूखे भी सो लेंगे, लेकिन हम अपना बम जरूर बनाएंगे, क्योंकि इसके अलावा और हमारे पास कोई रास्ता नहीं। जी हाँ दोस्तों, देखा आपने pakistan के इस परमाणु बम को लेकर वहां के वैज्ञानिक ने जो चौंकाने वाला ये खुलासा किया है। बहरहाल आपकी इस पर जो भी निजी राय हो दोस्तों बताइएगा जरूर, लेकिन pakistan भारत को कभी नहीं हरा सकता, ये तो निश्चित तौर पर पत्थर की लकीर। अगर आप भी मानते हैं तो comment में सपने छोड़ दो pakistan कहना मत भूलेगा। चलते हैं दोस्तों एक और बड़ी खबर की तरफ, जहां गृह मंत्री amit shah जी को मिली है धमकी। खालिस्तानी नेता अमृतपाल ने कहा इंदिरा जैसा हाल करेंगे। जी हां, वारिस पंजाब देश संगठन के प्रमुख और खालिस्तान समर्थक नेता अमृतपाल सिंह ने बेहद भड़काऊ भाषण दिया है। उसने केंद्रीय गृह मंत्री amit shah जी को धमकी देते हुए कहा है कि जो इंदिरा गांधी का हाल हुआ वही हश्र amit shah का होगा। अमृतपाल सोमवार को मोगा जिले के बुध सिंह वाला गांव में पंजाबी सिंगर दीप सिद्धू की बरसी कार्यक्रम में शामिल होने आया था। वो वारिस पंजाब देश संगठन का प्रमुख है जिसे दीप सिद्धू ने ही बनाया था। खालिस्तान नेता ने लोगों को संबोधित करते हुए कहा है कि पंजाब का बच्चा बच्चा खालिस्तान की बात करता है, जिसको जो करना है कर ले, हम अपना हक मांगते हैं। हमने इस धरती पर राज किया है, इस धरती के हकदार है हम, इस धरती के दावेदार केवल हम हैं, इस धरती पर राज का दावा हमारा है, इससे कोई पीछे नहीं हटा सकता, चाहे amit shah हो, चाहे मोदी हो, चाहे भगवंत मान हो, दुनिया भर की फौज आकर भी कहे तो भी दावा नहीं छोड़ेंगे, खालिस्तान हमारा हक है जिसे लेकर रहेंगे। यानी कि दोस्तों खुल्लम खुल्ला ये बयान दिया गया है अमृतपाल के द्वारा। अमृतपाल सिंह ने कहा कि हिंदुस्तान की हुकूमत सेकुलर हुकूमत है, मुझे बताओ कि क्या कभी देश के प्रधानमंत्री और गृह मंत्री ने कहा है कि हिंदू राष्ट्र की बात कहने वालों पर कार्रवाई करेंगे? इसका मतलब फर्क है। मुझे ये लगता है कि दबाने से कुछ नहीं दबता। इंदिरा गांधी ने ये करके देख लिया, क्या नतीजा निकला ये भी करके देख लें। इनकी इच्छा पूरी करने वाली बात है, हम तो हथेली पर सिर रखकर चल रहे हैं। गृह मंत्री amit shah भी अपनी इच्छा पूरी करके देख ले। यानी कि दोस्तों इनडायरेक्टली बहुत बड़ा धमकी दोस्तों amit shah जी को दिया गया है इस अमृतपाल सिंह द्वारा दोस्तों, और खालिस्तानियों का सपोर्ट इस बयान में देखा गया है। बहरहाल अगर आप भी मानते हैं कि ऐसे धमकी देने वालों पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए दोस्तों, क्योंकि ऐसे बयान देश के लिए खतरे से कम नहीं है, तो अपनी राय आप लोग जरूर दीजिएगा। चलते हैं अगली बड़ी खबर की तरफ, जहां putin को लगा यूक्रेन कमजोर है, आराम से कब्जा कर लेंगे, कीव की धरती से रशिया पर गरजे Joe Biden. बता दें यूक्रेन और रशिया की जंग को एक साल होने वाला है। 24 फरवरी 2022 को यूक्रेन पर रशिया ने चढ़ाई कर दी थी। इस बीच सोमवार को अचानक अमेरिकी राष्ट्रपति Joe Biden कीव पहुंचे, जहां उन्होंने यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोडिमिर जेलेंस्की से मुलाकात की।
अमेरिकी राष्ट्रपति ने यूक्रेन की धरती से रशिया के राष्ट्रपति व्लादिमीर putin पर जोरदार हमला बोला। उन्होंने कहा कि putin ने सोचा कि यूक्रेन कमजोर है और वेस्ट बटा हुआ है, आराम से कब्जा कर लेंगे। putin अब पता नहीं सोच रहे होंगे, उनका प्लान गलत हो गया। आजादी की कोई कीमत नहीं होती, इसके लिए लड़ना सही है। जब तक जंग चलेगी हम आपके साथ रहेंगे। Joe Biden ने कहा कि putin की योजना विफल हो रही है। जिन इलाकों पर रशिया की सेना ने एक बार कब्जा कर लिया था उनमें से आधे क्षेत्रों को खो दिया है। युवा और प्रतिभाशाली लोग रशिया छोड़कर भाग रहे हैं क्योंकि उनको देश में कोई भविष्य नहीं दिखाई दे रहा। रूसी अर्थव्यवस्था अलग थलग है और संघर्ष कर रही है। आगे Joe Biden ने कहा कि जैसा कि हम यूक्रेन पर रशिया के क्रूर आक्रमण की सालगिरह के करीब हैं, मैं आज राष्ट्रपति जेलेंस्की से मिलने और यूक्रेन के लोकतंत्र, संप्रभुता और क्षेत्रीय अखंडता के प्रति हमारी अटूट प्रतिबद्धता की पुष्टि करने के लिए कीव में हूं। Joe Biden ने कहा, करीब एक साल पहले जब putin ने अपना युद्ध शुरू किया तो उन्हें लगा कि यूक्रेन कमजोर है और पश्चिम बटा हुआ है। उन्होंने सोचा कि वो हमसे आगे निकल सकते हैं, लेकिन वो गलत थे। पिछले एक साल में अमेरिका ने अभूतपूर्व सैन्य, आर्थिक और मानवीय समर्थन के साथ यूक्रेन की रक्षा में मदद करने के लिए अटलांटिक से लेकर प्रशांत महासागर तक राष्ट्रों का एक गठबंधन बनाया है और ये समर्थन बना रहेगा। यानी कि दोस्तों अचानक Joe Biden कीव पहुंचकर यानी यूक्रेन पहुंचकर दोस्तों पूरे रशिया को और खास करके putin को चौंका दिया है। दोस्तों हर कोई चौंक चुका है कि आखिर अचानक Joe Biden बिना प्रायर इंफॉर्मेशन के कैसे वहां पहुंच गए और उनका वहां पहुंचना किस बड़े मकसद को अंजाम तक पहुंचाने वाला है, ये देखने वाला होगा। दोस्तों बहरहाल आपको जो भी लगता हो comment में लिखकर अवश्य बताइएगा। साथ ही साथ दोस्तों बढ़ते हैं अगली बड़ी खबर की तरफ, जहां pakistan को लेकर सबसे बड़ी खबर, भारत से बातचीत के लिए गिड़गिड़ाया pakistan. पूर्व सैन्य जनरल ने कहा मीडिया बिजनेस बनाए माहौल। जी हां, खराब आर्थिक स्थिति ने pakistan की पूरी अकड़ निकाल दी है और अब वो भारत के साथ बातचीत के लिए लगभग गिड़गिड़ाने की हालत में पहुंच गया है। आपको बता दें कि पाकिस्तानी सेना के एक पूर्व शीर्ष अधिकारी ने कहा है कि भारत के साथ बात करना pakistan की आवश्यकता है। चौदहवें कराची लिटरेचर फेस्टिवल के अंतिम दिन पाकिस्तानी सेना की शाखा आईएसपीआर के पूर्व director general major general Athar Abbas भी शामिल हुए। कार्यक्रम के दौरान इंटर सर्विस पब्लिक रिलेशंस के पूर्व डीजी ने कहा कि बातचीत आज के समय में देश की आवश्यकता है। बातचीत को आगे बढ़ाना सिर्फ सरकार या सेना का काम नहीं, क्योंकि अगर आप सारी जिम्मेदारी उन पर छोड़ देंगे तो बात आगे नहीं बढ़ेगी। उन्होंने कहा कि मीडिया बिजनेस और व्यापार के जरिए शुरुआत की जा सकती है। इससे भारतीय समाज में बातचीत के लिए माहौल तैयार होगा, जिससे सरकार पर बातचीत के लिए दबाव बनेगा। साथ ही अमेरिका और यूरोपीय यूनियन भी की भी इसमें बाहरी दबाव बना सकते हैं। जी हां दोस्तों, पाकिस्तानी सेना के पूर्व शीर्ष अधिकारी ने कहा कि अस्थिर pakistan भारत के लिए भी नुकसानदायक है। ऐसे में हम सिर्फ इस बात का इंतजार नहीं कर सकते कि सरकार ही भारत से बातचीत करेगी। आपको बता दें, इन दिनों pakistan गंभीर आर्थिक संकट से गुजर रहा है और यही वजह है दोस्तों कि वहां की सेना हो या फिर सरकार, सभी एक सुर में भारत से बातचीत करने की गुहार लगा रहे हैं। pakistan के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ खुद भारत से बातचीत करने की अपील कर चुके हैं और उन्होंने कहा था कि pakistan ने अपना सबक सीख लिया है। हालांकि अभी तक भारत सरकार की तरफ से बातचीत की कोई पहल नहीं हुई है। भारत सरकार ने साफ कर दिया है कि आतंकवाद और बातचीत एक साथ कभी नहीं चल सकती। अगर आप भी दोस्तों भारत के इस क्लियर एंड स्टेबल comment का समर्थन करते हैं दोस्तों, तो ऐसा जब तक नहीं होगा बातचीत नहीं होगी। जरूर लिख दीजिएगा comment में। साथ ही साथ आपको बता दें दोस्तों, बड़ी खबर है pakistan से ही जुड़ी, जहां कि pakistan की गरीबी को देखते हुए pakistan के सैन्य विशेषज्ञ की सलाह, कहा पेट भरने के लिए परमाणु बम को बेच डालो। जी हां, pakistan की आर्थिक स्थिति काफी खराब हो चुकी है, हर तरफ pakistan की बेइज्जती हो रही है। pakistan के मिलिट्री एक्सपर्ट जैद हामिद का एक वीडियो दोस्तों सोशल मीडिया पर काफी ज्यादा वायरल हो रहा है। इस वीडियो में जैद हामिद सरकार को अपने परमाणु हथियार दूसरे देशों को बेचने की सलाह दे रहा है। ट्वीट में दावा किया गया है कि वीडियो में दिख रहा शख्स जैद हामिद है, जो pakistan के सैन्य मामलों का विशेषज्ञ है। वीडियो में जैद कहते नजर आ रहे हैं कि ठीक है, हम मजबूर हैं, हम अपने परमाणु और मिसाइलों का निर्यात करेंगे और आपको यानी pakistan सरकार को सऊदी अरब को खुलकर पेशकश करनी चाहिए, खुले तौर पर ईरान को पेशकश करनी चाहिए, खुले तौर पर तुर्की को पेशकश करनी चाहिए। और वीडियो में आगे कह रहे हैं कि अगर हमारे पास डेढ़ सौ परमाणु हथियार है तो हम उनमें से पांच सऊदी को बेचते हैं, इससे हम पर कोई असर नहीं पड़ेगा, हमने एनटीपी पर हस्ताक्षर नहीं किए, हमें कोई दिक्कत नहीं है, ये निर्यात है, ये व्यवसाय है, हम अपनी तकनीक दूसरे को बेच रहे हैं। ऐसे में दोस्तों ये सब बातें कोई और नहीं बल्कि खुद pakistan के मिलिट्री एक्सपर्ट्स ये दावा और राय दे रहे हैं दोस्तों। ऐसे में अब आप अंदाजा लगा पा रहे होंगे कि pakistan किस हद तक नीचे पहुंच चुका है, जहां से उसका निकलना उसके बहुमूल्य चीजों को बेचने पर भी संभव नहीं हो सकता। बात करें दोस्तों एक और बड़ी खबर की, जहां पहली बार भारत दौरे पर आएंगे ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री एंथनी अल्बनीज, PM Modi के साथ देखेंगे ये क्रिकेट मैच। जी हां, ऑस्ट्रेलिया के पीएम एंथनी अल्बनीज अगले महीने की शुरुआत में भारत दौरे पर आ सकते हैं। ये प्रधानमंत्री के रूप में उनकी पहली भारत की यात्रा होगी। इस दौरान वे व्यापार, निवेश और महत्वपूर्ण खनिजों सहित कई क्षेत्रों में निवेश को बढ़ावा देने जैसे विषयों पर प्रधानमंत्री मोदी संग वार्ता कर सकते हैं। इसके साथ ही सबसे खास बात यह निकल कर आ रही है कि दोनों ही नेता एक साथ क्रिकेट मैच देखने की योजना बना रहे हैं। सूत्रों के मुताबिक ऑस्ट्रेलियाई पीएम एंथनी अल्बनीज के 8 मार्च के आसपास यात्रा शुरू करने की उम्मीद है। इस दौरान वे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच चौथा क्रिकेट टेस्ट मैच देखने के लिए अहमदाबाद जा सकते हैं। आपको बता दें कि चौथा टेस्ट अहमदाबाद में 9 से 13 मार्च के बीच होना है। पिछले साल मई में प्रधानमंत्री बनने के बाद अल्बनीज की ये पहली भारत की यात्रा होगी। जी हाँ, बहरहाल दोस्तों एडवांस में इनको मोस्ट वेलकम टू इंडिया कहना मत भूलिएगा। चलते हैं एक और बड़ी खबर की तरफ, जहां चीन ने चली चाल और रशिया ने ठानी रार। यूक्रेन युद्ध के बीच एफ सिक्सटीन से तुर्की करा रहा नाटो का विस्तार। बता दें, यूक्रेन के दोनेत्स्क और लुहांस्क शहरों के विवाद के अलावा युद्ध का दूसरा बड़ा कारण कीव का उत्तर अटलांटिक संधि संगठन यानी नाटो में शामिल होने के लिए पेश किए जाने वाला दावा भी था। रशिया नहीं चाहता था कि यूक्रेन नाटो का सदस्य बने, लेकिन जेलेंस्की ने नाटो में शामिल होने की जिद पाली थी। नतीजा सामने है, जब पश्चिमी देशों के अलावा रशिया और यूक्रेन युद्ध में व्यस्त है तो इधर चीन दुनिया का सुप्रीम लीडर बनने का सपना पाल बैठा है। हाल ही में 40 से अधिक देशों में चीन द्वारा जासूसी किए जाने का सनसनीखेज मामला सामने आ चुका है। दक्षिण चीन सागर से लेकर पताल से अंतरिक्ष तक चीन अपनी ताकत को बढ़ा रहा है और वो अन्य देशों की वैश्विक परिस्थितियों में पैदा हुई कमजोरी का फायदा उठाना चाहता है। इधर भूकंप पीड़ित होने के बावजूद तुर्की ने एफ सिक्सटीन फाइटर जेट के लिए नाटो का विस्तार कराने का खेला खेल दिया है। आपको ऐसे में बता दें दोस्तों, आखिर क्या है पूरा मामला। दरअसल अमेरिकी विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन ने सोमवार को नाटो में स्वीडन और फिनलैंड को यथाशीघ्र शामिल करने की बात कही है। कहा जा रहा है कि इस डील के पीछे तुर्की है। वो अमेरिका से एफ सिक्सटीन लेने के बदले इन दो देशों को नाटो में शामिल करवा रहा है। हालांकि तुर्की के विदेश मंत्री ने नाटो के विस्तार और एफ सिक्सटीन लड़ाकू विमानों की खरीद के बीच किसी भी तरह का संबंध होने से इनकार किया है। चलते हैं दोस्तों अगली बड़ी खबर की तरफ, जहां तालिबान और पाकिस्तानी सेना में अफगान सीमा पर जमकर फायरिंग की खबर आ रही है। बता दें, पाकिस्तानी सीमा सुरक्षा कर्मी और अफगान तालिबान बलों के बीच सोमवार सुबह सीमा पर गोलीबारी हुई, जिससे एक दिन पहले दोनों पड़ोसी देशों में तनाव के बीच अफगानिस्तान के तालिबान शासकों ने तोरखम सीमा बंद कर दी थी। गोलीबारी में दोनों तरफ से कितने लोग हताहत हुए, इस बारे में जानकारी नहीं मिल पाई है। पाकिस्तानी सुरक्षा अधिकारियों ने बताया है कि pakistan ने बिना यात्रा दस्तावेजों के अफगानिस्तान के रोगी और उनके तीमारदारों के इलाज के लिए pakistan में प्रवेश की अनुमति देने से कथित तौर पर इनकार कर दिया था, जिसके बाद रविवार को अफगान तालिबान ने एक महत्वपूर्ण व्यापार मार्ग तोरखम को बंद कर दिया था। जी हां दोस्तों, साथ ही साथ आपको बड़ी खबर बता दें, जहां कंगाल pakistan में फैक्ट्रियों पर लगा ताला, सुजुकी और होंडा जैसी कंपनियों ने भी बंद कर दिया वहां पर अपना काम। बर्बादी से एक कदम दूर शहबाज का देश। जी हां, बता दें कि सुजुकी की ही तरह होंडा मोटर और टोयोटा मोटर की लोकल यूनिट के काम पर भी असर देखने को मिल रहा है। ये रुक रुक कर काम कर रही है। pakistan ऑटोमोटिव मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन के आंकड़ों के मुताबिक pakistan में कारों की बिक्री तीन साल में सबसे निचले स्तर पर पहुंच गई है। pakistan की इस बर्बाद हो रही अर्थव्यवस्था ने चिंताओं को बढ़ा दिया है। दूध की कीमत ढाई सौ रुपए प्रति लीटर और चिकन की कीमत सात सौ अस्सी रुपए प्रति किलोग्राम तक पहुंच गई है। ऐसे में दोस्तों यह अनुमान लगाया जा रहा है कि ये बड़ी बड़ी कंपनियां कार की या और भी चीजों की, मोबाइलों की कंपनियां दोस्तों pakistan से जल्द से जल्द पैकअप करके बाहर निकल जाएंगी। जी हां, जो कि pakistan के लिए सबसे बड़ा धक्का होने वाला है। साथ ही साथ दोस्तों बढ़ते हैं अगली बड़ी खबर की तरफ, जहां नेपाल की किडनी मजबूत करने के लिए भारत ने दिखाया दिल, चीन का लीवर खराब। जी हाँ, वैसे तो सदियों से भारत और नेपाल के बीच रोटी बेटी का संबंध रहा है, लेकिन चीन की कम्युनिस्ट पार्टी से प्रभावित कई नेपाली नेताओं ने मौका मिलने पर इन पारंपरिक संबंधों में खाई बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। खुद को चीन का मुरीद दिखाने के लिए कई बार नेपाल के पूर्व नेताओं ने ड्रैगन के बताए रास्ते पर चलकर पुरातन संबंधों में रार पैदा कर दी, मगर भारत हमेशा नेपाल को मित्र और अपना भाई मानकर उसकी मदद करता रहा। तो वहीं दूसरी तरफ शातिर चीन ने नेपाल की मदद के नाम पर हमेशा अपना फायदा देखा और भारत के खिलाफ नेपाल के दिल में नफरत फैलाने का भी प्रयास करता रहा। चीन की ये कोशिश तो खैर अब भी जारी है, लेकिन भारत हमेशा नफरत को मिटाने के लिए मोहब्बत बढ़ाने का पक्षधर रहा है। देश कोई भी हो, मानवता की मदद के लिए भारत हमेशा आगे रहता है। भारत ड्रैगन से ये नफरती खेल को हमेशा प्रेम और भाईचारे की भावना से मात दे रहा है। दोस्तों आपको बता दें, भारत अपने पड़ोसी नेपाल की हमेशा मदद करता आया है। ऐसे में जो सबसे बड़ी खबर है वो ये है दोस्तों कि हाल ही में भारत ने नेपाल में किडनी रोगियों की मदद के लिए बड़ा दिल दिखाया है। सरकार ने नेपाल को करीब 200 डायलिसिस मशीनें देने का ऐलान किया है। पहली खेप के तौर पर कल नेपाल को 20 डायलिसिस मशीनें सौंप दी गई। इससे नेपाल के किडनी मरीजों को स्वस्थ करने में मदद मिलेगी। लेकिन दोस्तों इधर भारत ने नेपाल के किडनी मरीजों के किडनी को स्वस्थ करने के लिए मदद दी है दोस्तों, और इधर चीन का लीवर ये सुनकर खराब हो गया दोस्तों। अब ऐसे में चीन का लीवर कैसे सही होगा, comment में लिखकर जरूर बताइएगा। चलते एक और बड़ी खबर की तरफ, जहां चीन के साथ तनाव के बीच एक और अमेरिकी प्रतिनिधि मंडल पहुंचा ताइवान। बड़ी खबर, चीन के साथ तनाव के बीच एक और अमेरिकी प्रतिनिधि मंडल ताइवान पहुंचा। ताइवान के पांच दिवसीय दौरे पर यहां पहुंचे अमेरिकी सांसदों के एक प्रतिनिधि मंडल ने सोमवार को स्वशासित द्वीप की संसद के प्रमुख से मुलाकात की। ये मुलाकात ऐसे समय में हुई है जब हाल में जासूसी गुब्बारों को लेकर आरोप प्रत्यारोप के बीच अमेरिका और चीन के रिश्ते तनावपूर्ण बने हुए हैं। रविवार को पहुंचे प्रतिनिधि मंडल में कैलिफोर्निया के प्रतिनिधि रो खन्ना, टेक्सास के टोनी गोंजालेस, मैसाचुसेट्स के जैक ओचिन क्लोस और इलिनॉय के जोनाथन जैक्सन शामिल है। चलते हैं दोस्तों अगली खबर की ओर, जहां pakistan से एक और बड़ी खबर, फंडिंग मामले में imran khan को बड़ी राहत, लाहौर हाई कोर्ट ने दे दी जमानत। जी हां, pakistan के पूर्व प्रधानमंत्री imran khan को लाहौर हाई कोर्ट से बड़ी राहत मिल गई है। कोर्ट ने उन्हें तीन मार्च तक के लिए जमानत दे दी है। पिछले साल चुनाव आयोग के बाहर प्रदर्शन मामले में imran khan को यह राहत दी गई थी। असल में पिछले साल चुनाव आयोग ने imran khan को अयोग्य घोषित कर दिया था। उस पर एक फैसले के बाद चुनाव आयोग के दफ्तर के बाहर पूर्व पीएम के समर्थकों ने जमकर बवाल काटा और उसी केस में कोर्ट ने imran khan को जमानत दे दी है। इस एक फैसले को सुनाने से पहले कोर्ट में कई नाटकीय मोड़ आए थे। पहले काफी देर तक imran khan कोर्ट में नहीं पहुंचे। दूसरी तरफ उनके समर्थकों ने भी लगातार उन्हें घेर कर रखा। ऐसी अटकलें भी लग रही थी कि किसी दूसरे मामले में imran khan की गिरफ्तारी संभव है। चलते हैं दोस्तों अगली बड़ी खबर की तरफ, जहां गुजरात में भूकंप आया तो वॉलंटियर के तौर पर किया काम, ऑपरेशन दोस्त के जाबाजों से बोले PM Modi ji. जी हां, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने तुर्की में ऑपरेशन दोस्त में शामिल हुए एनडीआरएफ और अन्य संगठनों के भारतीय बचाव दल के साथ बातचीत की।
एनडीआरएफ के डीजी अतुल करवाल भी इस अवसर पर उपस्थित रहे। इस मौके पर PM Modi जी ने कहा कि हमारे डॉग स्क्वाड के सदस्यों ने गजब का काम दिखाया और दम दिखाया, देश को आप पर गर्व है। उन्होंने कहा कि हमारी संस्कृति ने हमें वसुधैव कुटुंबकम सिखाया है, ये हम पूरी दुनिया को एक परिवार मानते हैं। जब परिवार का कोई सदस्य मुसीबत में हो तो उसकी मदद करना भारत का कर्तव्य है। मोदी जी ने कहा कि तिरंगा लेकर जब हम जहां भी पहुंचते हैं वहां आश्वासन मिलता है कि अब भारत की टीमें आ चुकी हैं और अब हालात ठीक होने शुरू हो जाएंगे। उन्होंने कहा हम सभी ने वो तस्वीरें देखी जहां एक मां माथे पर चूम कर आपको आशीर्वाद दे रही थी। 2001 में जब गुजरात में भूकंप आया था तब मैंने वॉलंटियर के तौर पर काम किया था और मैंने लोगों को बचाने में आने वाली दिक्कतों को देखा है। ऐसे में दोस्तों आप भी इन जांबाज वॉलंटियर्स को thank you जरूर कह दीजिएगा भारत के नाम को रोशन करने के लिए, ऊंचा करने के लिए। बात करें एक और खबर की, जहां amit shah जी का कांग्रेस पर तीखा तंज, कहा 2024 में दूरबीन से भी ढूंढने पर नहीं मिलेगी कांग्रेस पार्टी। जी हां, गृह मंत्री amit shah जी ने सोमवार को पवन खेड़ा के एक बयान पर कांग्रेस को आड़े हाथों लिया। उन्होंने कहा कि जिस भाषा का इस्तेमाल किया गया उसका जनता उसका जवाब बैलेट बॉक्स से दे देगी। amit shah जी ने कहा कि 2024 में कांग्रेस दूरबीन से खोजने पर भी नहीं मिलेगी। केंद्रीय गृह मंत्री amit shah जी ने सोमवार को कहा है कि कांग्रेस पूरे नॉर्थ ईस्ट में हाशिए पर चली गई है, उन्हें देश में कहीं भी सफलता नहीं मिल रही है। चिंता की बात यह है कि जब से राहुल गांधी कांग्रेस के नेता बने हैं, कांग्रेस नेताओं का स्तर दिन ब दिन गिरता जा रहा है। भाजपा के दिग्गज नेता कांग्रेसी प्रवक्ता पवन खेड़ा का नाम लिए बिना कहा कि आज जिस भाषा का इस्तेमाल किया गया है जनता उसका जवाब बैलेट बॉक्स से देगी। 2024 में दूरबीन से खोजने पर भी कांग्रेस नहीं दिखाई देगी। जी हां, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को नरेंद्र गौतम दास कहे जाने पर केंद्रीय गृह मंत्री amit shah जी ने सोमवार को कांग्रेस को आड़े हाथों लिया। नागालैंड में एक चुनावी रैली को संबोधित करते हुए amit shah जी ने कहा कि आगामी चुनावों में लोग कांग्रेस को बाहर करके इस तरह की अपमानजनक टिप्पणी का जवाब देंगे। उन्होंने कहा कि कांग्रेस निश्चित रूप से इस बार विलुप्त होने जा रही है। जी हां, amit shah जी ने कहा कि कांग्रेसी प्रवक्ता ने आज PM Modi के लिए जिस भाषा का इस्तेमाल किया है वो उनकी नहीं बल्कि एक बयान है जो राहुल गांधी के स्वभाव के अनुरूप है। गृह मंत्री ने कांग्रेस को राहुल गांधी के एक बयान की याद दिलाई जो 2019 में दिया गया है। इसमें भी PM Modi के लिए अपमानजनक भाषा का इस्तेमाल किया था। amit shah जी ने दावा किया है कि यही वो बयान था जिसके बाद कांग्रेस ने अपना विपक्ष का दर्जा भी खो दिया था। ऐसे में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को लेकर इतनी अभद्र भाषा का इस्तेमाल जिस तरीके से किया गया है दोस्तों, ऐसे में आप क्या जवाब देना चाहेंगे इन लोगों को comment में लिखकर अवश्य बताइएगा, क्योंकि पीएम नरेंद्र मोदी जी दोस्तों वो देश के प्रधानमंत्री और उनके खिलाफ इस प्रकार की निजी आपत्तिजनक हमला करना ठीक नहीं। अगर आप भी मानते हैं कि गलत है तो राय जरूर दीजिएगा। देखते हैं क्या कहती है हमारी भारत की प्रिय जनता। दोस्तों साथ ही साथ आपको बड़ी खबर बता दें, जहां इसी से जुड़ी खबर, जहां पर PM Modi पर आपत्तिजनक टिप्पणी करने वाले कांग्रेसी प्रवक्ता पवन खेड़ा के खिलाफ लखनऊ में एफआईआर दर्ज कर लिया गया है। जी हां दोस्तों, आपत्तिजनक टिप्पणी करने का मुकदमा हजरतगंज कोतवाली में दर्ज कराया गया है। उन्होंने पवन खेड़ा द्वारा की गई टिप्पणी को उपहासपूर्ण बताया है। मुकेश के साथ हजरतगंज कोतवाली में भाजपा प्रदेश उपाध्यक्ष विजय बहादुर पाठक, ब्रज बहादुर समेत कई वरिष्ठ कार्यकर्ता भी शामिल थे। साथ ही साथ अगली खबर की बात करते हैं दोस्तों, जहां उद्धव ठाकरे को खाली हाथ ही छोड़ेंगे एकनाथ शिंदे, नाम और निशान पाया, अब पार्टी फंड पर भी कर दिया दावा। जी हां, शिवसेना का नाम और निशान शिंदे गुट के पास आने के बाद महाराष्ट्र में सियासी खींचतान बढ़ गई है। शिवसेना का नाम और निशान गंवाने के बाद उद्धव ठाकरे के पास क्या बचेगा, ये एक सबसे बड़ा सवाल है जो आसार बन रहे हैं। उससे तो यही लगता है कि एकनाथ शिंदे उद्धव ठाकरे को खाली हाथ करके ही छोड़ेंगे। असल में एकनाथ शिंदे ने शिवसेना के पार्टी फंड के साथ साथ ऑफिस और कार्यकर्ताओं पर भी दावा ठोक दिया है। बता दें कि पिछले साल शिवसेना के छप्पन में से चालीस विधायक एकनाथ शिंदे के साथ उद्धव ठाकरे का साथ छोड़कर चले गए थे। दोस्तों, ऐसे में आपकी क्या राय होगी इस पर comment में लिखकर अवश्य बताइएगा। साथ ही साथ आपको अंतिम खबर बता दें, जहां केदारनाथ बद्रीनाथ धाम में बिना पंजीकरण श्रद्धालुओं को नहीं मिलेगा प्रवेश। इक्कीस फरवरी से शुरू हो रही प्रक्रिया में ऐसे करा सकते हैं आप लोग रजिस्ट्रेशन। जी हां, केदारनाथ और बद्रीनाथ धाम के लिए मंगलवार इक्कीस फरवरी से यानी आज से श्रद्धालुओं के लिए पंजीकरण प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। सुबह सात बजे से ही website, toll free number, WhatsApp number पर पंजीकरण शुरू हो जाएंगे। पर्यटन विभाग ने पंजीकरण को लेकर इस बार चार विकल्प दिए हैं। श्रद्धालु website, WhatsApp number, toll free number के साथ ही मोबाइल एप्लीकेशन पर भी पंजीकरण करा सकेंगे। जी हां दोस्तों, आखिर अगर वेबसाइट क्या है तो वो बता दें, registration and tourist care dot U K dot G O V dot in पर जाकर रजिस्ट्रेशन करा लें। साथ ही व्हाट्सएप नंबर की बात करें तो eight three nine four eight double three eight double three पर पंजीकरण करा सकते हैं। साथ ही टोल फ्री नंबर है zero one three five one three six four. बहरहाल दोस्तों, ये सारी जानकारी हमने आपको दे दिया है। आपको खबरें कैसी लगी comment में लिखकर अवश्य बताइएगा। अगर दोस्तों खबर थोड़ी भी अच्छी लगी तो इस वीडियो का भी अपने भाई बंधुओं में व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर के जरिए पूरे भारत में शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और अभी कर दीजिए इस वीडियो को लाइक, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन दबाइए, साथ ही comment बॉक्स में लिख दीजिएगा जय हिंद जय भारत। तो मिलते हैं आपसे अगली बड़ी खबर में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद जय भारत।